हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स, एक से पाँच तक ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखे हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम टू का सेट चलाया जा रहा है जो Bihar daroga mains, जिसका कि एग्जाम तेईस अगस्त को होने वाला है, उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ आप लोगों को मैं एक चीज़ और बता देता हूँ कि आप सबसे पहले क्या कीजिएगा, वीडियो के में दिए गए डिस्क्रिप्शन ग्रुप में ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। उस ग्रुप में आपको pdf मिल जाएंगे और वो pdf से खुद से पहले अटेम्प्ट कीजिएगा और अटेम्प्ट करने के बाद फिर आप इस वीडियो को देखिएगा। साथ ही साथ आप अपना आंसर भी मिलाते जाइएगा और एक्सप्लेनेशन भी देखते चले जाइएगा। फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना मार्क्स आया है और बहुत सारे लोगों का कमेंट रहेगा, वहां आप देख के खुद को इवेलुएट कर सकते हैं कि आप किस पोजीशन पे हैं। क्लियर है? चलिए शुरू। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। साथ ही साथ एक और चीज़ मैं बता देता हूं, आप लोगों के लिए जनरल हिंदी का भी वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा, क्योंकि सामान्य हिंदी भी भले ही वो क्वालिफाइंग है लेकिन आप लोगों के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप उसे क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आप का जो कैंडिडेचर है वो रद्द कर दिया जाएगा, मतलब आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। साथ ही साथ आपके एग्जाम में मॉडर्न को मॉडर्न हिस्ट्री का पोर्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए मॉडर्न हिस्ट्री का भी एक सीरीज चलाया जा रहा है, आप जाके उसे भी देख लीजिए। उसमें आपको इंपॉर्टेंट मॉडर्न हिस्ट्री के सारे क्वेश्चन जो प्रीवियस बीपीएससी या बी डबल एस सी एग्जाम्स में पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन का कलेक्शन आपको वहाँ से मिल जाएगा। चलिए तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है आगरा नगर की स्थापना किस शासक ने की थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिकंदर लोदी के द्वारा किया गया था, मतलब ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। सिकंदर लोदी इस आगरा शहर की स्थापना कब की थी? पंद्रह सौ चार ईस्वी में उन्होंने आगरा शहर की स्थापना किया था और पंद्रह सौ छह ईस्वी में फिर आगरा को अपनी राजधानी बना लिया था। सिकंदर लोदी से एक चीज और याद रखिएगा कि सिकंदर लोदी जो था वो गुलरुखी नाम से कविता भी लिखता था। किस नाम से? गुलरुखी नाम से भी कविता लिखता था। ठीक है, सिकंदर से लोदी से एक और चीज याद रखिएगा कि इसने गजे सिकंदरी, क्या गजे सिकंदरी, गजे सिकंदरी नामक भूमि मापन का एक प्रमाणिक पैमाना भी चलाया था। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Lord Curzon. Lord Curzon ने पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की थी। देखिए जो प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चार, इसके द्वारा ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा और मरम्मत कार्य के लिए कर्जन ने पुरातत्व विभाग की स्थापना किया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से शासक ने बौद्ध मत मतलब बुद्धिज्म के विस्तार में योगदान नहीं दिया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी पुष्यमित्र शुंग ने नहीं दिया था। याद रखिएगा जो पुष्यमित्र शुंग जो था वो बौद्ध मत के खिलाफ था। ये भारद्वाज गोत्र का ब्राह्मण जाति का था और इसी ने शुंग वंश की स्थापना भी की थी और ये बौद्ध धर्म का घोर विरोधी था। ठीक है, इसके द्वारा एक चीज और याद रखिएगा, पुष्यमित्र शुंग के द्वारा अशोक के द्वारा जो निर्मित बौद्ध स्तूप थे उसको तुड़वा भी दिया गया था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने पूर्वी बंगाल से लेकर पेशावर तक सड़क ए आजम कहलाए जाने वाली सड़क बनाई? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शेरशाह। शेरशाह से एक चीज और याद रखिएगा कि शेरशाह का जो वास्तविक नाम था वो था फरीद खां। क्या था? फरीद खां। ठीक है, शेरशाह से एक चीज और याद रखिएगा कि ये जब दक्षिण बिहार की गद्दी पर बैठा था तो इसने हजरत ए आला, क्या हजरत ए आला की उपाधि भी धारण किया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number fifth. Question number fifth कह रहा है कि मौर्य काल के दौरान पाटलिपुत्र शहर की नगर प्रशासनिक व्यवस्था को समझने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा स्रोत है? इंडिका। इंडिका आप लोगों इंडिका के नाम से भली बातचीत परिचित होंगे। इंडिका की रचना किसने की थी? मेगास्थनीज ने किया था। ठीक है, मेगास्थनीज था कौन? याद रखिएगा कि जो सेलुकस निकेटर था, जिसको चंद्रगुप्त मौर्य ने तीन सौ चार में तीन सौ चार बीसी में पराजित किया था, उस सेलुकस निकेटर ने मेगास्थनीज को राजदूत बनाकर चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। ठीक है, सेलुकस निकेटर से एक चीज याद रखिएगा कि सेलुकस निकेटर ने अपनी बेटी मतलब उसकी पुत्री का नाम था हेलेना, और वो अपनी पुत्री हेलेना से विवाह कर दिया था चंद्रगुप्त मौर्य का। ठीक है, और सेलुकस ने जब चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज के रूप में क्या दिया था? काबुल, कंधार, हेरात, ये सब प्रदेश जो था वो उसको दहेज के रूप में दे दिया था जब वो अपनी बेटी हेलेना का शादी चंद्रगुप्त मौर्य से करवाया था। अगला क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six कह रहा है किताब उल हिंद भारत की खोज रचित है कौन सी भाषा में? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी अरबी भाषा में। ठीक है, देखिए किताबुल हिंद या किसकी रचना किसकी है? ये रचना अल-बिरूनी की। ठीक है, किसकी है? अल-बिरूनी की। और अल-बिरूनी किसके साथ भारत आया था? ये मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आया था। ठीक है, अगर हम बात किताबुल हिंद की करते हैं तो किताबुल हिंद को ग्यारहवीं शताब्दी का भारत का दर्पण कहा जाता है। ग्यारहवीं शताब्दी का भारत का दर्पण कहा जाता है किताबुल हिंद को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Anand Mohan Bose और सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ठीक है, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? इंडियन एसोसिएशन का स्थापना हुआ था अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में, कहां? कलकत्ता में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन भारत के, के सर्वाधिक भूभाग को आच्छादित करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एक चीज और याद रखिएगा कि उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन को मानसून वन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मानसून वन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 17.64%, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए एक चीज याद रखिएगा, जनगणना आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। 2011 के जनगणना से प्री में भी क्वेश्चन पूछे गए थे और मेंस में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप 2011 के जनगणना जो होगा वो पूरे अच्छे तरह से देख लीजिएगा। आप अगर कहिएगा तो मैं 2011 के जनगणना पे एक वीडियो बना के दे दूंगा, जिससे कि 2011 के जनगणना के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं कवर कर दूंगा। तो अगर आपको 2011 के जनगणना से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। 2011 की जनगणना की अगर और हम बात करते हैं तो 2011 के जनगणना के अनुसार से याद रखिएगा कि जो हमारा डेंसिटी था, मतलब घनत्व था, वो था तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ठीक है, मतलब एक वर्ग किलोमीटर में कितने व्यक्ति? तीन सौ बेरासी व्यक्ति। ठीक है, 2011 के जनगणना से एक चीज और मैं बताता हूं, 2011 के जनगणना का आदर्श वाक्य बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। ठीक है, कि आदर्श वाक्य क्या है 2011 के जनगणना का, तो वो है हमारी जनगणना हमारी भविष्य। क्या है? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि पृथ्वी की सतह से अंदर की ओर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस की दर से तापमान बढ़ता है। कितने डिग्री पर, कितने मीटर पर? प्रति बत्तीस मीटर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस क्या होता है, तापमान बढ़ जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। साथ ही साथ याद रखिएगा कि पृथ्वी जो है वो सौरमंडल का सर्वाधिक घनत्व वाला ग्रह है। अगला क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि निम्नलिखित ऐतिहासिक निर्णयों में से कौन सा एक सही रूप में सम्मिलित नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Minerva Mills. Minerva Mills उन्नीस सौ इक्यासी जो है वो सम्मिलित नहीं है। ये देखिए एक्चुअली कुछ संघवाद है जो सुप्रीम कोर्ट में, जैसे आपने नाम सुना ही होगा कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद, तो इसी तरह से ये सब क्या है, एक वाद है। तो मिनर्वा मिल्स जो था वो उन्नीस सौ इक्यासी में ना, उन्नीस सौ अस्सी की बात है, ये उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। और ये हुआ था, इसके बाद क्या हुआ था, ये जो जनरली मिनर्वा मिल्स है वो संविधान संशोधन बयालीसवां संविधान संशोधन के साथ जुड़ा हुआ है। ये जो वाद हुआ था वो बयालीसवां संविधान संशोधन के साथ जुड़ा हुआ है। अगर और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं, जैसे कि इंदिरा साहनी, तो इंदिरा साहनी जो वाद था वो उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में हुआ था। और इसने ये बोला था इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कि जो जातिगत आरक्षण मिलता है उसकी सीमा पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकती है कभी। ठीक है, फिर अगर हम बात केशवानंद भारती बाद की कर लेते हैं, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य की, तो इसे आप लोग भली भांति परिचित होंगे। ये उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि संविधान के मूल ढांचे को परिभाषित किया गया था इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर एक गोपालन बाद जो कि है क्या, एक के गोपालन बाद 1950 में हुआ था और इसमें उच्चतम न्यायालय ने यह कहा था कि भारत में विधिक संप्रभुता को संविधान में निहित किया गया है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 280 का संबंध है। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 280 का संबंध किससे है? वित्त आयोग से है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर वित्त आयोग की बात करते हैं तो वित्त आयोग का जो गठन है वो राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्येक पांच वर्ष की अवधि पर किया जाता है। अभी रिसेंटली पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन हुआ है। अब पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है, ठीक है। वित्त आयोग का मेन कार्य क्या होता है? वित्त आयोग का जो मेन कार्य, मुख्य कार्य जो होता है वो होता है कि केंद्र और राज्य के बीच में जो राजस्व आता है, मतलब जो टैक्स वसूला जाता है, उसका कितना प्रतिशत हिस्सा राज्य रखेगा और कितना प्रतिशत हिस्सा केंद्र रखेगा और कितना प्रतिशत हिस्सा राज्य को मिलेगा। ये चीज वित्त आयोग का मेन कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसलिए देखिए ये रीजनिंग का क्वेश्चन है और इसमें लुप्त संख्या बताना है। जनरली अभी तक जो हम लोग पिछले प्रैक्टिस सेट देखें उसमें एक से अस्सी तक जीके होता था और अस्सी के बाद रीजनिंग और मैथ्स का क्वेश्चन दिया जाता था। तो लेकिन उसमें इस वाले में अब जो रिसेंटली जो सेट है उसमें बीच बीच में क्वेश्चन आ जाता है, तो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता चल रहा हूँ। इसमें लुप्त संख्या ज्ञात करना है। देखिए ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, एक सीक्वेंस में लिखा हुआ है, वो सीक्वेंस आपको पता करना है। तो इस वन को हम लिख सकते हैं क्या, वन का स्क्वायर, इसको हम लिख सकते हैं वन का क्यूब, फिर है टू का स्क्वायर, फिर टू का क्यूब, फिर उसी तरह से थ्री का स्क्वायर और थ्री का क्यूब होगा। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, ट्वेंटी सेवन आएगा। और फिर इसके बाद ये फोर का स्क्वायर है और ये फोर का क्यूब है, तो यहाँ पे ये ट्वेंटी सेवन आएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। निम्नलिखित में लुप्त अक्षरों को प्राप्त करें। ये देखिए इसमें होता क्या है, इसको बनाने का एक सबसे अच्छा मेथड है कि इसको पूरा को काउंट कर लीजिएगा कितना है, फिर उसका फैक्टर निकाल लीजिएगा। बीस है सपोज कर लीजिए, तो बीस का फैक्टर क्या होगा, पाँच इंटू में चार होगा इसका फैक्टर, और वो, वो या तो फिर पाँच में डिवाइड होगा या फोर में, फिर डिवाइड करके देख लीजिएगा तो इसका आंसर निकल के आ जाएगा। इसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि यदि किसी कूट भाषा में C L E A R K को A H Y J A C से कूट किया जाता है तो जॉब को किस प्रकार कूट किया जाएगा। देखिए C L E A R K है, ठीक है, और नीचे इसको कूट करके लिखा गया है A H Y J A से। देखिए अगर सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में आप एग्जाम में ये भी कर सकते हैं कि आपको ए बी सी डी वाला जितना भी रीजनिंग का क्वेश्चन होगा आपको प्लेस वैल्यू याद रहना चाहिए कि ए का प्लेस वैल्यू एक है, बी का दो है, सी का तीन है, ऐसे प्लेस वैल्यू याद रहना चाहिए। नहीं तो आप चाहिए तो ऐसे तो बिहार एसआई के एग्जाम में टाइम सफिशिएंट होता है, लेकिन रेलवे वेलवे का जब आप एग्जाम देने जाइएगा तो उसमें टाइम की क्राइसिस होती है।
तो आप उसको क्या कर सकते हैं, या तो आप याद करके जाइए और नहीं तो जो रफ पेपर मिलता है उस पर आप पहले से थोड़ा लिख लिया कीजिएगा, ऐसे याद कर लीजिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि मोस्टली जो ऐसा जो क्वेश्चन रहता है वो प्लेस वैल्यू पे डिपेंड करता है। ठीक है, देखिए सी में अगर माइनस टू हम लोग करेंगे सी के प्लेस वैल्यू में तो ए आ जाएगा, फिर एल में माइनस फोर करेंगे तो एच आ जाएगा, ई में अगर माइनस सिक्स करेंगे तो वाई आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह से ये सीक्वेंस बढ़ता चला जा रहा है। तो इसी तरह से जॉब को अगर जॉब में पहले माइनस टू कर दीजिए, फिर माइनस फोर कर दीजिए, फिर माइनस सिक्स कर दीजिए, तो जो निकल के आएगा वो आएगा एच के और वी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि विषम पद ज्ञात करें। इसमें है हरा, भूरा और बैंगनी और पीला। ऐसे क्वेश्चन में होता क्या है कि जो तीन ऑप्शंस होते हैं उनका कोई पारस्परिक संबंध होता है और एक जो होता है उसमें उसका पारस्परिक संबंध नहीं होता है। तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा भूरा। क्यों? क्योंकि जो इंद्रधनुष होता है जिसको हम लोग विबग्योर लिखते हैं उसमें हरा रंग भी होता है, बैंगनी भी होता है, पीला भी होता है, लेकिन भूरा नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। देखिए क्वेश्चन नंबर 17 ये वेन डायग्राम का क्वेश्चन है। इसमें से आपसे बोलेगा कि रेक्टेंगल क्या है, एक विवाहित है, ये संयुक्त परिवार है और ये ये है, और उसमें से आपको बताना है। तो ये बड़ा इजी क्वेश्चन होता है, आप लोग खुद से कर लीजिएगा। इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सी, मतलब ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि ये घड़ी के समय में चार बज के छियालीस मिनट है तो इसका दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। देखिए दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, इलेवन आवर सिक्सटी मिनट से इसमें माइनस कर दीजिएगा चार आवर फोर्टी सिक्स मिनट, तो निकल के आ जाएगा सेवन फोर्टीन। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये डायरेक्शन एंड का क्वेश्चन है, डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का, कि रवि दक्षिण की ओर चार किलोमीटर सीधे यात्रा करता है, फिर बाईं ओर मुड़कर छः किलोमीटर सीधे यात्रा करता है, पुनः वो बाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर सीधे यात्रा करता है, अंत में दाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर जाता है, तो वो प्रारंभिक दूरी से कितना दूर है, तो आप निकाल लीजिएगा इसको खुद से, तो ये आंसर आ जाएगा दस किलोमीटर, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डायरेक्शन मतलब इसका रिलेशन का क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन का, और ब्लड रिलेशन को कोटिंग करके दिया गया है आप लोगों को। तो इसमें इसको अगर आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पी जो है वो क्यू का पुत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि भारत के संविधान के भाग 9 में किए गए निर्धारण के अनुसार पंचायतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। ठीक है, तो देखिए पंचायतों की बैठकों में मताधिकार का प्रयोग करने के लिए किसी पंचायत के अध्यक्ष को जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित किए जाने की आवश्यकता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है कि राज्य विधानमंडल को यह निर्णय लेने का अधिकार है कि पंचायतों में अध्यक्षों के पदों की अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों अथवा महिलाओं के लिए आरक्षित किया जाए अथवा नहीं, तो ये गलत है, ये राज्य विधानमंडल को अधिकार ही नहीं है। ठीक है, ये किसको अधिकार है, ये केंद्र सरकार को अधिकार है। ठीक है, तो ये बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए देखिए अगर हम बात यहाँ पे इसका कर लेते हैं, पंचायती राज की बात ये कर रहा है, तो पंचायती राज की अगर हम बात करते हैं तो पंचायती राज से एक चीज़ याद रखिएगा कि इसको तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा संवैधानिक मान्यता प्राप्त किया गया था और ये है किसमें, भाग नौ में, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है पाकयोंग विमान पतन कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये कहाँ है, सिक्किम में स्थित है और ये सिक्किम का पहला हवाई अड्डा भी है। साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा, ये बहुत ऊंचाई पर लोकेटेड है, ये 4500 फीट की अप्रॉक्स ऊंचाई पर ये बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि 1921 में निम्नलिखित में से किस भ्रमण के दौरान गांधी जी ने अपना सिर मुंडवा लिया और धोती पहनना आरंभ कर दिया ताकि वो गरीबों के समतुल्य पहचाने जा सके? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण भारत। जब वो दक्षिण भारत के भ्रमण पे थे 1921 में, दक्षिण भारत के भ्रमण पे कहाँ थे? वो मद्रास से मदुरई की यात्रा पर थे। मद्रास से मदुरई की यात्रा के दौरान वो ये फैसला उन्होंने लिया था कि वो अपना सर मुड़वा लिया था। ठीक है, गांधी जी से एक और चीज याद रखिएगा कि गांधी जी का भारत में प्रथम सत्याग्रह आंदोलन जो हुआ था वो चंपारण में हुआ था और किसके लिए, तिनकठिया प्रणाली के विरोध में किए थे वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस निकाय द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष संचालित किया जाता है? तो ये पीएमओ के द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। पीएमओ से एक चीज याद रखिएगा कि ये जो पीएमओ होता है मतलब प्रधानमंत्री कार्यालय होता है, इसका जो सर्वोच्च अधिकारी होता है वो प्रधान सचिव होता है। कौन होता है? प्रधान सचिव होता है। ठीक है, और ये सबसे पहले स्थापित कब किया गया था प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ? तो जब ये बात है 1948 की अप्रॉक्स, कि 1948 में पाकिस्तान से जो लोग विस्थापित किए गए थे भारत में, तो उन लोगों की मदद के लिए प्रधानमंत्री उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री जब थे जवाहरलाल नेहरू, तो उस समय जो विस्थापित लोग थे उनके मदद के अपील के लिए जनता से प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू बोले थे कि आप लोग कुछ अंशदान कीजिए। ठीक है, और उसी समय प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष की स्थापना की गई थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसके पक्षकार राज्य किसमें कमी करने के लिए प्रतिबंध है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ग्रीन हाउस उत्सर्जन गैस के प्रति। अगर हम बात करते हैं क्योटो प्रोटोकॉल की, प्रोटोकॉल क्योटो की अगर हम बात करते हैं तो क्योटो है क्या? ये जो क्योटो है वो जापान में स्थित एक शहर है। ठीक है, और ये संधि जो थी वो जापान में ही हुई थी। क्योटो प्रोटोकॉल कब स्वीकार किया गया था? उन्नीस में स्वीकार किया गया था। और क्योटो प्रोटोकॉल की जो पहली अवधि थी वो है 2005 से लेकर 2012 थी, ठीक है। और जो दूसरी है वो है 2013 से लेकर 2020 तक है, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल की अगर बात करते हैं तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसके जो पक्षधर राज्य हैं, मतलब जिस जिन देशों ने ये मिलकर ये अंतर्राष्ट्रीय संधि किया है, वो ये किया है कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी करने के लिए हम प्रतिबंध है, हम हर संभव मदद करेंगे या हर संभव कदम उठाएंगे कि ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन कम हो। क्यों? क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कि ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन से क्या हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, मतलब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है कि जब आपातकाल की उद्घोषणा परिचालन हो तब निम्नलिखित में से किस अपवाद को छोड़कर सभी मूल अधिकारों के परिवर्तन के लिए न्यायालय में जाने का अधिकार निलंबित रहता है। मतलब जब इमरजेंसी हो तो मौलिक अधिकार सब खत्म कर दिए जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ किसको, अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 को छोड़कर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम अनुच्छेद 20 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 20 है क्या? अनुच्छेद 20 है कि अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। जैसे देखिए दो तीन संरक्षण दिए गए हैं, एक है कि वो खुद के विरुद्ध न्यायालय में जाने के लिए ये नहीं हो सकता, दूसरा है कि वो जिस समय स-, मतलब, गलत काम करेगा उसको उसी समय के कानून के अकॉर्डिंग सजा मिलेगा। मतलब आज से 10 साल पहले अगर उसने कुछ कर रखा है तो उसको सजा आज से 10 साल पहले के नियम से मिलेगा, ना कि आज के नियम से। और अनुच्छेद 21 जो है वो अनुच्छेद 21 ये कहता है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि पहर, प्रहार है क्या है एक, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये सतह से सतह पर मार करने वाली एक मिसाइल है। और ये किसके द्वारा विकसित किया गया था? डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया था। डीआरडीओ से याद रखिएगा कि अभी तत्कालीन जो इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम है जी सतीश रेड्डी, ठीक है। और ये जो प्रहार है इसकी जो मारक क्षमता है वो 150 किलोमीटर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि tan 90 निरूपित परिभाषित नहीं है तो 0 से 89 डिग्री से 90 डिग्री तक बढ़ाने पर tan मान का क्या क्या होगा, तो अपरिभाषित ही रहेगा, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 मैथ्स का क्वेश्चन है, इसको अगर आप सॉल्व कीजिएगा, इसमें आठवां पद निकालना है तो आपको वो फार्मूला पता ही होगा पद निकालने का कि a plus N minus one into में डी, तो इसे आप निकालिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा 65। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, आरेख में वेन डायग्राम में आपको पता करना है कि कौन किसको दर्शाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पासा। पासा को सॉल्व करने का ट्रिक जो था वो मैं पिछले क्लास में, पिछले जब सेट डिस्कस कर रहा था आप लोगों के साथ तो मैं बताया ही था, एक्चुअली है नहीं कुछ नहीं, जो दोनों में कॉमन होगा उसके सामने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप चलिएगा। जैसे कि इसमें कह रहा है कि लाल के सामने कौन सा रंग है, तो देखिए लाल इसमें, अब इन दोनों में कॉमन कौन है, पीला है, पीला कॉमन है तो पीला से लिखना स्टार्ट कीजिए क्लॉकवाइज में, पीला लिखिए, सफ़ेद और लाल, इसमें भी लिखिए पीला और काला और सफ़ेद, ठीक है, अब किसके पूछ रहा है, लाल के, तो लाल के उल्टा में सामने में क्या हो जाएगा, ठीक है, तो लाल के ऊपर में क्या हो जाएगा, काला। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य में हुआ था पानीपत की प्रथम लड़ाई। और कब हुआ था? 1526 में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर अगर बी की बात करते हैं कि बाबर और राणा संगा के बीच, तो बाबर और राणा संगा के बीच हुआ था खानवा का युद्ध, याद रखिएगा। कब हुआ था? खानवा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ, खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में। हाँ ठीक है, चलिए अब अगर हम पानीपत की और दोनों लड़ाई की बात कर लेते हैं तो दूसरी लड़ाई जो थी वो 1556 में हुआ था, जिसमें अकबर ने हेमू को हराया था। और तीसरा लड़ाई जो था वो 1761 में हुआ था, उसमें अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा जलियांवाला बाग कांड के विरोध में सर की उपाधि त्यागी गई थी? तो जलियांवाला बाग के हत्याकांड में देखिए तीन उपाधि त्यागा गया था, वो याद रखिएगा। एक था, सबसे पहला जो था वो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा नाइटहुड की उपाधि वापस की गई थी, और दूसरा था महात्मा गांधी के द्वारा केसरे हिंद की उपाधि लौटा दी गई थी, और तीसरा था जमनालाल बजाज के द्वारा राय बहादुर की उपाधि लौटा दी गई थी। ये एक्चुअली जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरुद्ध में लौटाया गया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ कब था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। एक्चुअली हुआ क्या था कि जो दो हमारे क्रांतिकारी थे, डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू, इनको गिरफ्तार कर लिया गया था, और इनके गिरफ्तारी के विरुद्ध में बैसाखी पूर्णिमा के दिन एक सभा बुलाई गई थी अमृतसर में। ठीक है, अमृतसर के जलियांवाला नमक बाग में बुलाया गया था, और उसमें जो जनरल था, जनरल ओ डायर, वो क्या करवा दिया था, गोली चलवा दिया था, और उसमें बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई थी, और इसी को जलियांवाला बाग का कांड बोला गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि वो हड़प्पीय नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है किस नदी के पर स्थित है? तो ये कौन से नदी पे है? लोथल भोगवा नदी पर स्थित है। तो अब ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, लोथल से एक और चीज याद रखिएगा कि लोथल से साक्ष्य किस किस चीज के मिले हैं? अग्निकुंड का साक्ष्य मिला है लोथल से, स्त्री एवं पुरुष को साथ दफनाने का साक्ष्य मिला है लोथल से। लोथल से एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जितने भी हड़प्पा संस्था, हड़प्पा सभ्यता के शहर थे, उन सब में क्या था कि जो घरों और दरवाजों के जो गेट थे वो मुख्य सड़क की ओर नहीं खुलते थे, लेकिन लोथल ही एकमात्र ऐसा जगह है जहां घरों और दरवाजों के जो सड़क थे, मुख्य सड़क, वो दरवाजे जो थे वो मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य विशेषण कब दिया गया था? तो ये होम रूल लीग के दौरान दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए होम रूल लीग की अगर हम बात करते हैं तो होम रूल लीग दो लोगों के द्वारा चलाया गया था। एक चलाया गया था अप्रैल उन्नीस सौ सोलह में, अप्रैल उन्नीस सौ सोलह में बाल गंगाधर तिलक के द्वारा चलाया गया था, और एक चलाया गया था सितंबर उन्नीस सौ सोलह में एनी बेसेंट के द्वारा। ठीक है, होम रूल लीग आंदोलन की अगर हम बात करते हैं तो होम रूल आंदोलन का जो प्रमुख उद्देश्य था वो था कि भारत में स्वराज स्थापित करना था। स्वराज से अगर आपको हम बता दें तो बाल गंगाधर तिलक ने एक नारा भी दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 कह रहा है कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, क्या है कौटिल्य का अर्थशास्त्र? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है ये। कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है वो शासन के सिद्धांतों का एक पुस्तक है। देखिए कौटिल्य की अगर हम बात करते हैं तो इनको चाणक्य या विष्णुगुप्त बोला जाता है और इन्हीं के द्वारा अर्थशास्त्र लिखा गया है। ये राजनीतिक सिद्धांत पर की पुस्तक है। नाम से जैसे कि बहुत बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये राजनीतिक सिद्धांतों की पुस्तक है। अगर हम चाणक्य की यानी कौटिल्य की बात करें तो ये मौर्य वंश के संस्थापक जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उनके राजनीतिक गुरु थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है कि चीनी यात्री हेनसोंग ने किस शासक के समय भारत की यात्रा की थी? तो ये हर्ष के शासनकाल में भारत आया था, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बी। और ये जो हर्षवर्धन था वो था किस वंश का? पुष्पभूति वंश का शासक था। ठीक है, पुष्पभूति वंश का शासक था। हेनसोंग से याद रखिएगा, हेनसोंग से याद रखिएगा कि हेनसोंग जो था उसको यात्रियों का राजकुमार भी बोला जाता है, यात्रियों का राजकुमार, या फिर एक और चीज याद रखिएगा, नीति का पंडित। ठीक है, यात्रियों का राजकुमार और नीति का पंडित भी इसे कहा जाता है। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। 38 कह रहा है कि 1802 की बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे? तो ये हुआ था अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय के विरुद्ध, द्वितीय के मध्य। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए एक्चुअली हुआ क्या था कि 1802 में अंग्रेज के तथा बाजीराव दो के संकट में एक दूसरे से साथ देने के लिए संधि हुई थी कि आपके संकट आएगा तो हम साथ देंगे। तो इसी को क्या बोला गया था? बेसिन की संधि बोला गया था। और इसमें जो पेशवा बाजीराव द्वितीय था इसको अंग्रेजों ने 6000 सैनिक तथा तोपखाना दिया था और बदले में पेशवा जो था वो 26 लाख रुपया अंग्रेज को दिए थे। क्लियर है, चलिए हाँ एक और चीज पेशवा से याद रखिएगा कि बाजीराव द्वितीय पेशवा से याद रखिएगा कि बाजीराव जो द्वितीय था वो अंतिम पेशवा था जो सहायक संधि स्वीकार कर मराठा की स्वाधीनता को समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि भारतीय कांग्रेस कहां पर उदारवादियों एवं उग्रवादियों दो भागों में विभाजित हो गया था? तो यह हुआ कहां था? सूरत अधिवेशन में। और कब? 1907 में। इससे एक और चीज याद रखिएगा, इसमें यह भी पूछा जाता है कि वो अधिवेशन जहां कांग्रेस उदारवादियों और उग्रवादियों में विभाजित हो गया था उसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो सूरत अधिवेशन 1907 में हुआ था और इसकी अध्यक्षता किए थे रास बिहारी बोस।
रास बिहारी बोस। क्लियर है। अगर हम बात लाहौर अधिवेशन 1909 की करते हैं तो इसी लाहौर अधिवेशन 1909 की अध्यक्षता किसने किया था? पंडित मदन मोहन मालवीय ने किया था। मदन मोहन मालवीय ने किया था। अगर हम बात कलकत्ता अधिवेशन 1911 की करते हैं तो इससे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि कलकत्ता अधिवेशन 1911 में ही पहली बार जन गण मन गाया गया था। ठीक है, तो ये बहुत बार पूछा गया कि पहली बार जन गण मन कब गाया गया था, तो वो कलकत्ता अधिवेशन 1911 में किया गया था। और उसकी अध्यक्षता किसने किए थे? उसकी अध्यक्षता किए थे पंडित बिशन नारायण धर। ठीक है, अगर हम बात कराची अधिवेशन 1913 की करते हैं तो इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? इसकी अध्यक्षता किए थे नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर। सैयद मोहम्मद बहादुर। एक चीज और इस क्वेश्चन से याद रखिएगा कि उदारवादी और उग्रवादी मतलब नरम दल और गरम जो दल जो थे वो विभाजित तो हो गए थे सूरत अधिवेशन 1907 में, साथ में कब आए थे? तो साथ में आए थे 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। ठीक है, क्लियर है। चलिए एक चीज और याद रखिएगा कि 1916 का लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? एमसी मजूमदार ने किया था। तो ये सारे क्वेश्चंस इतने याद रखिएगा आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकला की मुगल शैली को आरंभ किया था। तो चित्रकला की मुगल शैली को किसने आरंभ किया था? हुमायूं के द्वारा आरंभ किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए जब शेरशाह से पराजित होने के पश्चात हुमायूं जो था वो फारस एवं अफगानिस्तान के निर्वासन के दौरान मुगल चित्रकला का नींव रखा था। ठीक है, अकबर से एक चीज याद रखिएगा कि अकबर ने एक चित्रकला विभाग की स्थापना किया था। क्या किया था? चित्रकला विभाग का स्थापना किया था अकबर। ठीक है, जहांगीर से एक चीज याद रखिएगा कि जहांगीर के काल को ही चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि नमक सत्याग्रह में गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने पर आंदोलन के नायक के रूप में उनका स्थान किसने ग्रहण किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Abbas Tyabji ने उनका स्थान ग्रहण किया था। ठीक है, अगर हम बात नमक सत्याग्रह की करते हैं तो हुआ क्या था कि 12 मार्च 1930 को, 12 मार्च 1930 को गांधी जी अपने कितने सहयोगियों के साथ, 78 सहयोगियों के साथ, ये भी याद रखिएगा 78, 78 सहयोगियों के साथ दांडी यात्रा पर निकले थे और 24 दिन बाद मतलब 6 अप्रैल 1930 को वो दांडी पहुंच गए थे और वहां पहुंच के इन्होंने नमक कानून तोड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में महात्मा गांधी को कहाँ बंदी बनाया गया था? तो इनको पुणे में बनाया गया था, मतलब मद्रास जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर नहीं, सॉरी ए होगा सही आंसर, बॉम्बे में, मतलब पुणे में था तो बॉम्बे में, उस समय महाराष्ट्र प्रांत में आता था, तो ये बॉम्बे जो होगा वो सही आंसर है, क्योंकि उनको रखा गया था कहाँ, गांधी जी को गिरफ्तार करके पूना के आगा खां पैलेस में उनको रखा गया था। क्लियर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि पृथ्वी स्थित है, तो पृथ्वी कहाँ स्थित है? शुक्र और मंगल के मध्य स्थित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए सूर्य की अगर दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हो जाएगा बुध, उसके बाद हो जाएगा शुक्र, फिर होगा पृथ्वी, फिर होगा मंगल, फिर होगा बृहस्पति, फिर होगा शनि, फिर अरुण, उसके बाद वरुण। तो किसके किसके बीच में हुआ पृथ्वी? शुक्र और मंगल के मध्य में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित सेल तंत्रों में से किसमें लौह अयस्क के प्रमुख जमा पाए जाते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी धारवाड़ तंत्र में। ठीक है, धारवाड़ तंत्र कहाँ विस्तृत है? ये कर्नाटक में विस्तृत है। ठीक है, अब भारत में सर्वाधिक खनिज संपन्न सेल तंत्र अगर किसी का है तो वो धारवाड़ तंत्र ही है। ठीक है, यहाँ जो धारवाड़ तंत्र है यहाँ लोहा, मैग्नीज, तांबा, क्रोमियम ये सारी चीज पाए जाते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि नगोया प्रोटोकॉल मतलब नगोया उपसंधि किससे संबंधित है? तो नगोया उपसंधि जो है वो जैव विविधता से संबंधित है, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नगोया उपसंधि से एक चीज याद रखिएगा कि नगोया प्रोटोकॉल को एबीसी प्रोटोकॉल भी कहा जाता है। ठीक है, एबीसी प्रोटोकॉल भी कहा जाता है। और ये जो नगोया भी है ये भी जापान का एक शहर है जहां नगोया प्रोटोकॉल संधि हुआ था 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि वित्तीय आपात स्थिति में निम्नलिखित में से क्या किया जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को निलंबित किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। अगर हम आपातकाल की बात करते हैं तो हमारे कंट्री में तीन तरह के आपातकाल लगाए जाते हैं, एक 352, एक 356 और एक 360। अगर 352 की बात करें तो इसमें होता है राष्ट्रीय आपातकाल, 356 होता है राष्ट्रपति शासन और 360 होता है वो वित्तीय आपातकाल होता है। वित्तीय आपातकाल की बात करें तो ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है और अभी तक भारत में एक बार एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लागू हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि क्षोभ मंडल में वायु में गति संचलन निम्नलिखित में किसके द्वारा होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वायु दाब के द्वारा होती है। ठीक है, अगर हम बात वायु दाब की कर लेते हैं तो वायुमंडलीय दाब का जो एसआई यूनिट होता है वो क्या होता है? बार होता है। ठीक है, क्या होता है? बार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि उच्च ज्वार तथा निम्न ज्वार के बीच जल स्तर में औसत अंतर को क्या कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी टाइडियल रेंज कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि कौन सी नदी रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी फॉल्ट थ्रो से होकर बहती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नर्मदा नदी। ठीक है, नर्मदा की अगर बात करते हैं तो नर्मदा और ताप्ती दोनों के बारे में याद रखिएगा कि नर्मदा और ताप्ती जो है वो पूरब से पश्चिम की ओर बहती है। ठीक है, कहाँ से कहाँ? पूरब से पश्चिम की ओर नर्मदा और ताप्ती दोनों नदी बढ़ती है। गंगा नदी से याद रखिएगा कि जो गंगा नदी है वो भारत की सबसे लंबी व पवित्रतम नदी है। और गंगा नदी से एक चीज़ और याद रखिएगा कि गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है और ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? जमुना कहा जाता है। ठीक है, और गंगा ब्रह्मपुत्र दोनों को मिला के क्या कहा जाता है बांग्लादेश में? दोनों को मिला के कहा जाता है मेघना। तो ये तीनों नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है। तो श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ स्थित है? पुलिकट झील के समीप स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब पुलिकट झील की अगर हम बात करते हैं तो पुलिकट झील कहाँ है? आंध्र प्रदेश में स्थित है, जो एक खरे पानी की लैगून झील है। ठीक है, श्रीहरिकोटा की बात करते हैं तो श्रीहरिकोटा क्या है? एक सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है भारत में और यह किसका अंग है? तो यह महाराष्ट्र का अंग है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। विदर्भ जो है वो महाराष्ट्र राज्य का एक उप क्षेत्र है। ठीक है, इसके अंतर्गत कितने? कुल 11 जिले आते हैं विदर्भ के अंदर में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान करने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। मतलब पहले जो हमारा संविधान था उसमें 21 वर्ष की आयु पे मतदान कर सकते थे, लेकिन एट प्रेजेंट अभी हम लोग 18 वर्ष की आयु में मतदान कर सकते हैं। तो ये कौन से संविधान संशोधन के द्वारा हुआ था? तो इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा हुआ था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और कब हुआ था? तो 1989 में हुआ था। ठीक है, अगर हम बात इकहत्तरवें संविधान संशोधन की करते हैं तो इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और इसके थ्रू आठवीं अनुसूची में नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी भाषाओं को जोड़ा गया था। अगर हम बावनवें संविधान संशोधन की बात करते हैं तो बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में हुआ था और इसमें क्या हुआ था? दल बदल कानून का प्रावधान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भारत के संविधान के खाके मतलब ब्लू प्रिंट के रूप में जाना जाता है? तो भारत में ब्लू प्रिंट के रूप में जाना जाता है भारत सरकार अधिनियम 1935 को। और इससे याद रखिएगा कि हमारे संविधान का जो सबसे अधिक पार्ट है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 से ही लिया गया है। लगभग 7% भाग जो है हमारे संविधान का वो यहीं से लिया गया है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 54।
क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि भारत में प्रशासन का औपचारिक प्रधान कौन होता है? तो औपचारिक प्रधान की अगर बात करेगा तब हो जाएंगे राष्ट्रपति, लेकिन अगर वास्तविक प्रधान की बात करेगा तब हो जाएगा प्रधानमंत्री। ठीक है, औपचारिक प्रधान हो जाएगा राष्ट्रपति और वास्तविक प्रधान हो जाएगा प्रधानमंत्री। ठीक है, अगर राष्ट्रपति की बात करते हैं तो कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद बावन के तहत राष्ट्रपति के पद का प्रावधान किया गया है। और अनुच्छेद तिरपन क्या है? अनुच्छेद तिरपन ही है कि भारत की समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, जिसका प्रयोग वह मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन शीत रक्त वाला जानवर है? तो सांप जो होता है वो शीत रक्त वाला जानवर होता है। देखिए, शीत रक्त जानवर का मतलब, शीत रक्तीय प्राणी का मतलब होता है कि वैसा शरीर जिसका तापमान जो होता है वो स्थिर नहीं होता है, उसको हम लोग शीत रक्तीय प्राणी बोलते हैं। जैसे हो गया सांप हो गया, छिपकली हो गया, कछुआ हो गया, ये सब क्या है? शीत रक्त वाला जानवर है। ठीक है, शीत रक्तीय प्राणियों को एक और नाम से बोला जाता है, वो होता है एक्टोथर्मिक। क्या होता है? एक्टोथर्मिक। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 है कि संविधान में उल्लेखित मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन होता है? तो उच्चतम न्यायालय होता है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि उच्चतम न्यायालय जो है वो अनुच्छेद 32 के तहत पांच तरह की रीट जारी कर सकता है। ठीक है, लेकिन देखिए रीट जारी क्या भी कर सकता है, हाई कोर्ट भी कर सकता है और उच्चतम न्यायालय भी कर सकता है, ये चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि थ्री डी फिल्में देखने के लिए प्रयुक्त चश्मों में होते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पोलेरॉइड। ठीक है, पोलेरॉइड जो होता है वो थ्री डी फिल्में देखने के चश्मे में प्रयुक्त होता है। थ्री डी चश्मा होता क्या है? मतलब एक ऐसा चश्मा जो अधोवृत्त प्रकाश को ध्रुवित प्रकाश में बदल देता है, उसी को थ्री डी चश्मा बोलते हैं। अगर हम बात पोलेरॉइड की कहते हैं तो ये एक विशेष प्रकार का कार्बनिक यौगिक है जो कि क्या होता है, हर हर्पेथाइट को क्रिस्टल में बदल देता है या हर्पेथाइट के क्रिस्टल से बना हुआ होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि अपना अंतिम लक्ष्य हर आंख से हर आंसू पोंछ देना किसने घोषित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गांधी जी के द्वारा घोषित किया गया था। गांधी जी से एक और चीज याद रखिएगा कि गांधी जी ने अपनी एक आत्मकथा लिखा था, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, मतलब my experiment with truth. Next question है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? तो भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, वो अंडमान एंड निकोबार यानी बड़ा निकोबार में स्थित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए और अगर सब बिंदु की बात कर लेते हैं तो जो दक्षिणतम बिंदु है वो इंदिरा पॉइंट है, बड़ा निकोबार में स्थित। उत्तरी बिंदु है उसको हम लोग इंदिरा कॉल बोलते हैं, जम्मू कश्मीर में स्थित है। जो पूर्वी बिंदु है उसको हम लोग किबुथू बोलते हैं, वो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और जो सबसे पश्चिमी बिंदु है वो गुजरात के कच्छ में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि भारत में संपत्ति का अधिकार है, तो ये पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन अभी फिलहाल में ये क्या है, वैधानिक अधिकार है, कानूनी अधिकार है, मतलब ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। देखिए ये मूल, ये पहले क्या था, ये मौलिक अधिकार में था, लेकिन फिर इसको वैधानिक अधिकार यानी कानूनी अधिकार में बदल दिया गया। कब? 44वें संविधान संशोधन 1978 के बाद। ठीक है, पहले ये मतलब मौलिक अधिकार में, तो मौलिक अधिकार की बात करते हैं तो वो क्या, भाग 3 में 12 से 35, ठीक है, पहले 7 था लेकिन इसको हटा दिया गया तो अब 6 हो गया। और फिर इसको हटा के रखा कहाँ गया, इसको हटा के रखा गया भाग 12 के अनुच्छेद 300 के क में। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि किसी देश के आर्थिक विकास का सबसे अच्छा सूचक क्या है, तो उसका क्या है, प्रति व्यक्ति आय है। प्रति व्यक्ति आय जितना ज़्यादा बढ़ेगा उस कंट्री का ग्रोथ उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा, मतलब उसका जो जीडीपी होगा उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा, सब कुछ कुशल होगा अगर प्रति व्यक्ति आय बढ़ जाता है तो। ठीक है, प्रति व्यक्ति आय से याद रखिएगा कि प्रति व्यक्ति आय हम लोग निकालते कैसे हैं, जो राष्ट्रीय आय होता है मतलब नेशनल इनकम होता है हमारे कंट्री का, उसमें हम लोग राष्ट्र की कुल जनसंख्या से डिवाइड कर देते हैं, मतलब भाग दे देते हैं, तो हमारा निकल के क्या आ जाता है, प्रति व्यक्ति आय निकल के आ जाता है। अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत में जो प्रति व्यक्ति आय मतलब जो राष्ट्रीय आय की गणना होता है वो किसके द्वारा किया जाता है, सी ओ से, सी एस ओ के द्वारा किया जाता है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, मतलब केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, ऑर्गेनाइजेशन या ऑफिस आप लोग बोल सकते हैं, इसके द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ एक और चीज़ याद रखिएगा कि भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का जो आकलन था वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी आर्द्रता रोक कर रखती है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काली मिट्टी जो होती है वो आर्द्रता रोक के रखती है। और काली मिट्टी को और क्या बोला जाता है, रेगुर मिट्टी या फिर कपासी मिट्टी बोला जाता है, क्योंकि इसमें कपास की खेती सबसे ज़्यादा होती है तो इसलिए इसको कपासी मिट्टी भी बोला जाता है। ठीक है, अगर हम बात मिट्टी की करते हैं तो भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है, जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। लगभग लगभग 22% भाग पे जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक व्यापक वनों के प्रकार कौन से हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा पर्णपाती वन, यानी option number A deciduous forest. ठीक है, पर्णपाती वन की अगर बात करते हैं तो पर्णपाती वन को दो भागों में डिस्टिंग्विश किया जाता है, वर्गीकृत किया जाता है। पहला होता है आर्द्र पर्णपाती वन और दूसरा जो होता है वो होता है शुष्क पर्णपाती वन। ठीक है, जहां 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है उसको बोला जाता है आर्द्र पर्णपाती वन, और जो शुष्क पर्णपाती वन होता है वहां 70 से लेकर 100 सेंटीमीटर के बीच में वर्षा होती है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है कि यदि दो अंकों का योग 15 है और अंतर 3 है तो वह अंक कौन होंगे। देखिए मैथ्स का क्वेश्चन है, दो अंकों का योग x प्लस वाई मान लीजिए दो अंक, इसका हो जाएगा 15 और अंतर कह रहा है कितना है 3 है, तो x minus y is equal to मान लीजिए 3 और इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दीजिए और यहाँ से x और y की वैल्यू निकाल लीजिएगा तो आ जाएगा 6 और 9, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि रेंज निकालना। रेंज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है कि सबसे बड़ा में से सबसे छोटे को माइनस कर दीजिए, तो सबसे बड़ा यहाँ है 9 और सबसे छोटा है यहाँ 4, तो 9 माइनस 4 कर दीजिए तो 5 जो होगा वो आपका रेंज निकल के आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि ताप्ती नदी कहाँ जाकर मिलती है, तो ताप्ती नदी कहाँ जाकर मिलती है, तो ये खंबात की खाड़ी में जाके मिलती है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब खंबात की खाड़ी में जाके ये गिर जाती है। एक चीज याद रखिएगा कि नर्मदा और जो ताप्ती नदी है ये क्या है, डेल्टा नहीं बनाती हैं और ये दोनों नदियां जो है वो पूरब से पश्चिम की ओर बहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मैथ्स का, फिर से ये क्वेश्चन है कि प्रमोद 15 प्रश्नों की परीक्षा में 60% के औसत अंक प्राप्त करता है और उनमें से 5 में वो केवल 40% औसत अंक प्राप्त करता है, तो शेष प्रश्न पत्रों का औसत, तो देखिए इसको करना कुछ नहीं है, आपको 15 में ये 60 है और ये क्या करता है 5 में ये 40% पाता है और अपॉन में क्या कर दीजिए 15 माइनस 5, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो 700 अपॉन में 10 आ जाएगा, तो ये 70% जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि एक आयत है ए बी सी डी, देखिए ये हमने एक रेक्टेंगल बना दिया, ये रेक्टेंगल पे हमने नेमिंग कर दिया ए बी सी डी, ये बीच में हो गया ओ। ठीक है, अब कह रहा है कि एंगल बी ओ सी जो दिया हुआ है वो 44 डिग्री, मतलब बी ओ सी ये वाला जो एंगल है वो 44 डिग्री दिया हुआ है। देखिए अब जब ये डायगोनल है तो ये वाला साइड और ये वाला साइड बराबर होगा, मतलब बी सी जो होगा, बी ओ जो होगा वो सी ओ के बराबर होगा। अब आपको जब पता है कि दो इक्वल साइड जब ट्रायंगल का होता है वो इक्वल एंगल सस्टेन करता है, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा और ये एंगल 44 डिग्री दिया हुआ है, तो 44 degree plus x degree plus x degree is equal to 180 degree लिख सकते हैं, क्योंकि sum of all angles of triangle is equal to 180 degree होता है। तो यहाँ से अगर आप एक्स की वैल्यू निकालिएगा, मतलब एक एंगल की वैल्यू निकालिएगा, तब आपको कितना निकल के आ जाएगा, तब आपका निकल के आ जाएगा 66 डिग्री निकल के, 68 डिग्री निकल के आ जाएगा। ठीक है, और फिर इस ये देखिए ये दोनों पैरेलल लाइन की तरह ट्रीट करेगा और ये ट्रांसवर्सल की तरह ट्रीट करेगा, तो ये वाले एंगल के बराबर हो जाएगा ये वाला एंगल, तो ये 68 है तो ये भी 68 होगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number sixty nine. Question number sixty nine है कि x to the power four plus one by x to the power four equal to one ninety four है। देखिए तो x cube plus one to the power में एक्स क्यू निकालना है, तो पहले आप x plus one by x निकाल लीजिए। तो x plus one by x निकालने के लिए पहले आपको x square plus one by x square निकालना होगा। तो यहाँ से अगर आप x square plus one by x square निकालिएगा तो इधर भी आपको अंडर रूट करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए ये एक्चुअली एक सौ चौरानवे नहीं होगा क्योंकि एक सौ चौरानवे का पूरा पूरा अंडर रूट निकलेगा ही नहीं, तो ये इसको सुधार लीजिएगा, ये एक सौ छियानवे होगा क्योंकि पूरा पूरा अंडर रूट जब तक नहीं निकलेगा तो निकलेगा ही नहीं, फिर बहुत ज़्यादा पॉइंट में चला जाएगा। तो ये एक सौ छियानवे होगा। एक सौ छियानवे को अगर आप अंडर रूट कीजिएगा तो चौदह निकल के आ जाएगा यहाँ से, ठीक है, सॉरी सोलह निकल के आ जाएगा। और फिर सोलह को अगर आप अंडर रूट कीजिएगा, देखिए कहीं क्वेश्चन में मिस्टेक किया हुआ है, तो आप यहाँ से निकालिएगा तो हाँ तो चौदह निकल के आएगा, तो फिर चौदह का नहीं होगा। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन ये कहीं हमको लग रहा है मिस्टेक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy. Question number seventy कह रहा है कि एक कार 48 लीटर पेट्रोल में 432 किलोमीटर की यात्रा करती है, 20 लीटर पेट्रोल में कितने देरी। तो ये तो यूनिटरी मेथड का क्वेश्चन है एक तरह से समझ लीजिए कि 432 अपॉन में 48 और फिर 20 से मल्टीप्लाइड कर दीजिए तो यहाँ से आ जाएगा 180 किलोमीटर आपका आंसर। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वेन डायग्राम का क्वेश्चन है कि डॉक्टर, नर्स और अस्पताल को कौन सा डिनोट करता है, तो ऑप्शन नंबर ये जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है 72 कि यदि 4 को 6518 लिखा जाता है तो बिंड के लिए कोड क्या है। देखिए ये सबका अभी मैं आप लोगों को बोला हूँ कि प्लेस वैल्यू याद रखिएगा, तो एफ का जो प्लेस वैल्यू होगा वो हो जाएगा 6, ओ का हो जाएगा 15, यू का हो जाएगा 21 और आर का हो जाएगा 18। और ये किया कुछ नहीं है, सबका लास्ट वाला डिजिट ले लिया, मतलब 6, 5, 1 और 8, आगे वाला डिजिट को छोड़ दिया गया है। और इसी तरह से अगर आप बिंड का लिखिएगा तो डब्लू का प्लेस वैल्यू हो जाएगा 23, आई का हो जाएगा 9, एन का हो जाएगा 14 और डी का हो जाएगा 4, और सबका लास्ट वाला डिजिट लिख लीजिए तो हो जाएगा कितना 3944, 3944। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number 73। Question number 73 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि शिवालिक की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है। तो शिवालिक की पहाड़ियाँ जो है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। शिवालिक हिमालय से एक चीज़ और याद रखिएगा कि शिवालिक हिमालय जो है वो हिमालय की सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला है और इसको बा हिमालय भी कहा जाता है, ठीक है, वाह हिमालय भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 74। Question number 74 कह रहा है कि अरब सागर में स्थित भारत के द्वीप समूह का नाम बताइए। तो अरब सागर में स्थित कौन है? लक्षद्वीप है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। लक्षद्वीप से याद रखिएगा कि यह भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, क्षेत्रफल की भी दृष्टि से और जनसंख्या की भी दृष्टि से। इसकी राजधानी है कावारती और ये 36 द्वीपों का समूह है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि लक्षद्वीप है वो कितने द्वीपों का समूह है, तो 36 द्वीपों का समूह है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 75। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 75 क्या है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है वो है राजस्थान, और सबसे छोटा राज्य अगर पूछे तो सबसे छोटा राज्य हो जाएगा गोवा। ठीक है, और जनसंख्या की दृष्टि से अगर पूछ दे तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का जो सबसे बड़ा राज्य है वो है उत्तर प्रदेश। ठीक है, अगर हम बिहार की बात करते हैं तो बिहार जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से बारहवां राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून के समय आर्द्र पवनें कहाँ बहती हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समुद्र से स्थल की ओर बहती हैं। और ये मध्य जून से लेकर जुलाई के शुरुआत तक जो सारा भारत है वो दक्षिणी पश्चिमी मानसून के प्रभाव में आ जाता है। अगर हम मानसून की बात करते हैं तो एक चीज़ याद रखिएगा कि भारत में मानसून जो है वो सबसे पहले केरल राज्य में प्रवेश करती है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा दिन भी केरल में ही रहती है, सबसे पहले आती है और सबसे लास्ट में लौटती भी है केरल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि भारत में सबसे ज़्यादा रबर उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सबसे ज़्यादा रबर उत्पादन करने वाला जो राज्य है वो है केरल। ठीक है, अगर विश्व में पूछ दे तो विश्व में सबसे ज़्यादा है थाईलैंड। ठीक है, अब भारत में जो रबर बोर्ड का मुख्यालय है वो भी केरल में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है? तो हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को शिवालिक कहा जाता है। साथ ही साथ याद रखिएगा कि शिवालिक जो है वो नवीनतम एवं बाह्यतम श्रेणी है हिमालय का। ठीक है, और शिवालिक श्रेणी का निर्माण किससे हुआ है? शिवालिक श्रेणी का जो निर्माण है वो अवसादी और असंगठित चट्टानों से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि दांतों पर जमी परतें बनी रहती हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भोजन के कण, थूक, मुख अम्ल और बैक्टीरिया से बनी रहती है। मनुष्य में कुल 32 दांत होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था, तो हाइड्रोजन बम जो है वो एडवर्ड टेलर के द्वारा विकसित किया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, hydrogen bomb से याद रखिएगा कि यह नाभिकीय संलयन सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है कि प्रकाश सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिका में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी नियॉन। ठीक है, नियॉन की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, एक इनर्ट गैस है, मतलब नोबल गैस है। और नियॉन गैस की खोज किसने किए थे ये भी याद रखिएगा, नियॉन गैस का खोज किए थे सर विलियम रैमजे। किसने किया था? Sir William Ramsay. और साथ ही साथ याद रखिएगा कि नियॉन का जो प्रयोग होता है वो ट्यूब में किया जाता है, हाई वोल्टेज इंडिकेटर में, टेलीविजन ट्यूब में, प्लाज्मा ट्यूब में, ये सारी चीज़ों में नियॉन का यूज किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित विद्युत अपघट्यों के विलयन में से किस को कार की बैटरी में प्रयोग किया जाता है? तो कार की बैटरी में प्रयोग किया जाता है रसायनों का राजा यानी एच टू एस ओ फोर को यूज किया जाता है। ठीक है, एच टू एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक एसिड। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सल्फ्यूरिक अम्ल। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा कि एच टू एस ओ फोर को रसायनों का राजा तो कहा ही जाता है, साथ ही साथ ऑयल ऑफ विट्रॉल भी कहा जाता है, ऑयल ऑफ विट्रॉल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 है कि सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि यह बड़े स्रोत हैं। तो सेब से सबसे ज़्यादा क्या मिलता है? पोटेशियम मिलता है। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, पोटेशियम। ठीक है, सेब में की अगर हम बात करते हैं तो सेब में vitamin A, vitamin B, vitamin C, calcium, potassium, antioxidant ये सब ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और ये शरीर में कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है। ठीक है, सेब से एक और चीज़ याद रखिएगा कि सेब का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो क्या होता है? मेलस डोमेस्टिका। ठीक है, मेलस डोमेस्टिका जो होता है वो सेब का वैज्ञानिक नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 है कि आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रोमैग्नॉन मानुस। ठीक है, और मनुष्य की अगर हम बात करते हैं तो मनुष्य का उद्भव उद्गम स्थल या उद्भव स्थान कहाँ माना जाता है? अफ्रीका को माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एटम का भाग नहीं है? तो इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन तो है ही, तो फोटोन जो है वो इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन मतलब एटम का भाग नहीं है। फोटोन होता क्या है? फोटोन है प्रकाश का या अन्य विद्युत चुंबकीय विकिरण के मूलभूत कण को फोटोन कहा जाता है। ठीक है, बाद बाकी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को बना के क्या बनता है? एटम बनता है, जिसमें कि आप लोगों को पता ही होगा कि परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जो होता है वो चक्कर लगाता रहता है। इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज होता है और प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। ठीक है, और न्यूट्रॉन नो चार्ज होता है, मतलब आवेशहीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है कि समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है क्योंकि, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि जल भारी होता है। समुद्री जल जो होता है वो क्या होता है? भारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वपोषित है? स्वपोषित का मतलब सिंपल सा कहने का मतलब है वो अपने लिए खाना खुद बना सकता है, जैसे कि एज फॉर एग्जांपल हो गया प्लांट्स, वो फोटोसिंथेसिस करता है, वो अपने लिए खाना खुद बनाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शैवाल जो होता है वो क्या होता है? स्वपोषित होता है। क्यों? क्योंकि शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है और क्लोरोफिल जब पाया जाता है तो वो भी प्रकाश संश्लेषण की मदद से क्या करता है, वो अपना भोजन खुद बना लेता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है कि स्वचालित इंजनों हेतु निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, ethylene glycol जो होता है वो स्वचालित इंजनों में हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है। ठीक है, एथिलीन ग्लाइकोल जो होता है इसको हम लोग ग्लाइकॉल भी कहा जाता है। इसका जो रासायनिक सूत्र है वो होता है H O C H two C H two O H. ठीक है, और साथ ही साथ एक चीज़ और याद रखिएगा कि जो ये एथिलीन ग्लाइकोल होता है ये बहुत विषैला होता है, लेकिन ऐसे ये गंधहीन होता है, रंगहीन होता है, और स्वाद में भी ये मीठा होता है, लेकिन ये क्या है, बहुत विषैला है, जहरीला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है कि मानव शरीर का तापक्रम, तो मानव शरीर का जो तापक्रम होता है वो ना ही जाड़ों में घटता है ना ही गर्मियों में बढ़ता है। मतलब उसका जो तापमान होता है वो 37 डिग्री सेल्सियस या 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट या केल्विन में बात करें तो 310 केल्विन होता है हमेशा, चाहे वो जाड़ा हो गर्मी हो। ठीक है, अगर हम स्तनधारियों की बात करें तो स्तनधारियों में जो सर्वाधिक तापमान होता है वो बकरी का होता है, जिसका होता है 39 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो तापमान के बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग बढ़ता है, बिल्कुल सही है। वायु में ध्वनि वेग दाब पर निर्भर नहीं करता, ये भी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सी है, ऑप्शन नंबर सी है कि आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि वेग कम हो जाता है, तो ये जो है वो सही नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि वेग भी क्या होता है, बढ़ता है ना कि कमता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है कि अगर अग्नाशय में खराबी हो तो क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंसुलिन और ग्लूकोगॉन नहीं बनेंगे। ठीक है, अग्नाशय की अगर हम बात करते हैं तो अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है कि हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो हृदय में 4 कक्ष होता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक चीज और याद रखिएगा कि मानव हृदय का जो भार होता है वो लगभग लगभग 300 ग्राम के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पौधे की जड़ों का कार्य नहीं है? तो पौधे की जड़ों का कार्य कौन सा नहीं है? प्रकाश संश्लेषण पौधे के जड़ों का कार्य नहीं होता है। जलों का अवशोषण, पोषक तत्वों का अवशोषण, पौधों को सहारा प्रदान करना, ये तीनों जड़ों का काम है, लेकिन प्रकाश संश्लेषण जो है वो जड़ों का काम नहीं है, ये पत्तियों का कार्य है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है कि प्रकाश के एक बिंदु स्रोत को दो समानांतर समतल दर्पणों के मध्य रखने पर कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो ये कितना बनेगा? ये अनंत बनेगा। ठीक है, समतल दर्पण से एक चीज एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि समतल दर्पण में अगर किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखना हो तो कितने हाइट का समतल दर्पण होना चाहिए? व्यक्ति के लंबाई का आधा लंबा होना चाहिए समतल दर्पण को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95।
क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है कि एक ऊंची इमारत से एक गेंद को 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड के समान त्वरण के साथ गिराई जाए तो 3 सेकंड बराबर उसका वेग क्या होगा। आप लोग एक फार्मूला पढ़े होंगे, v बराबर u प्लस ए टी, ठीक है। यहाँ पे v क्या है, फाइनल वेलोसिटी है, u इनिशियल वेलोसिटी है, a एक्सेलरेशन है और t टाइम है, ठीक है। तो आप लोगों को निकालना है v, u यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगा 0, a दिया हुआ है 9.8 और टाइम दिया हुआ है 3। तो यहाँ से आप अगर v निकालते हैं तो आपका आ जाएगा 29.5, 29.4 मीटर पर सेकंड। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 96। 96 क्या कह रहा है कि संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। तो संवहन द्वारा किसके किस में हो सकता है, द्रव और एवं गैस में हो सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए ऊष्मा स्थानांतरण का तीन बेस होता है, मतलब मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर तीन होता है, एक कंडक्शन, एक कन्वेक्शन और एक रेडिएशन, मतलब संवहन, संचरण और एक विकिरण होता है। तो वायुमंडल में, वायुमंडल जो होता है वो संवहन विधि के द्वारा ही गर्म होता है। ठोस में जो ऊष्मा का जो संचरण होता है वो चालन विधि के द्वारा होता है और निर्वात में जो ऊष्मा का संचरण होता है वो विकिरण विधि के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 97। 97 कह रहा है कि गर्म रुधिर वाले जंतु वो होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हमेशा एक सा बनाए रखते हैं, उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, गर्म रुधिर वाले प्राणी बोलते हैं। और इनको क्या बोला जाता है, एंडोथर्म, एंडोथर्म बोला जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 98। 98 कह रहा है कि निम्न में से परजीवी पौधे की पहचान करें। तो परजीवी पौधे कौन सा है, अमरबेल जो है वो परजीवी पौधा है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये जो अमरबेल होता है वो लता के रूप में फैला हुआ होता है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है करफुटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि निम्न रंगों के बीच आंख की सुग्राहकता किनके लिए सबसे अधिक होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पीला और हरा के बीच, ठीक है। हमारी आंखें सबसे ज़्यादा कौन से रंग के प्रति अधिक संवेदनशील होती है, तो हमारी आंखें पीला रंग के प्रति सबसे ज़्यादा संवेदनशील होती है, ठीक है। अगर हम पीले रंग की बात करते हैं तो पीला रंग जो होता है लाल और हरा रंग का मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 100। क्वेश्चन नंबर 100 है कि जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए। तो आप लोगों को पता ही है कि जल का जो घनत्व होता है वो अधिकतम होता है 4 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो ये क्या होगा, पहले घटेगा और फिर बाद में बढ़ेगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आयतन पहले घटेगा और बाद में क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। क्लियर है। चलिए तो ये था आज का हमारा हंड्रेड क्वेश्चंस। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिलता है। आपको, आपको अब हिंदी के भी वीडियो अवेलेबल करा दिए जाएंगे, जिससे आपका जो हिंदी का जो क्वालिफाइंग पेपर है वो भी आपका कंप्लीट होता चला जाए। तो आप लोग सबसे पहले ग्रुप में जाके pdf डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से अटैम्प्ट कीजिएगा और उसके बाद फिर इस क्वेश्चन को बनाइएगा और फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। और साथ ही साथ अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। बहुत से लोगों को साथ ही साथ एक और इशू था कि सर वीडियो डेली बेसिस पे आएगा कि नहीं, तो हाँ वीडियो डेली बेसिस पे आएगा और आपको डेली वीडियो जो है वो 9 से 10 बजे के आसपास सुबह मॉर्निंग में मिल जाएगा। आप लोगों के पास पूरा दिन टाइम होगा, आप इसको आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। Thanks for watching.